हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। आज फिर से मैं आपका मित्र जितेंद्र सिंह चौहान। दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि Solar pump में जो फॉल्ट आते हैं, जैसे कि ड्राई रन दिखाता है, लूज कनेक्शन दिखाता है या सिग्नल कम दिखाता है, सारे का मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको डेफिनेशन बताऊंगा कि क्या होता है और किससे क्या फ़र्क पड़ता है। दोस्तों वीडियो पूरी देखें और धैर्य के साथ देखें आप। चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे यहाँ पे आ रहा है ड्राई रन डिटेक्टेड, ये शक्ति कंपनी का Solar pump है 3 HP का। अब इसमें यहाँ पे दिखा रहा है ड्राई रन डिटेक्टेड। तो ड्राई रन का मतलब होता है दोस्तों कि आपका जो पंप है यानी वो पानी में पूरी तरह से नहीं डूबा है, पानी कम दे रहा है इसलिए। और दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये पंप यहाँ पे भी पानी कम दे रहा है। तो ड्राई रन डिटेक्टेड की जो समस्या सॉल्व होगी दोस्तों, इसका मतलब कि आपकी मोटर में आधा पानी है। जैसे कि मोनोब्लॉक पानी छोड़ जाता है ना, उसी प्रकार से ये समरसीबल में दिखा रहा है ड्राई रन डिटेक्टिंग। इसका मतलब है कि आपका जो मोटर है जो आपने लटका रखा है वो पूरी तरह से पानी में नहीं डूबा हुआ है। तो आप उसकी जो गहराई है वो और बढ़ा दें। यानी मान लीजिए आपने अगर 60 फीट पे लटका रखा है तो दोस्तों होता क्या है कि शुरू में पानी ऊपर रहता है, लेकिन हम जैसे ही मोटर चलाते हैं तो पानी जब खींचना शुरू करती है तो वाटर लेवल नीचे जाना शुरू हो जाता है। एक उचित लेवल पे जा कर के फिर वो पानी वहीं पर रुक जाता है। अगर उस पर आप मोटर को डाल कर रखेंगे तो ये ड्राई रन की समस्या आपको कभी भी आपके Controllar में शो नहीं होगी। फिर से बता देता हूं दोस्तों कि ड्राई रन जो दिखाता है इसका मतलब है कि आपकी मोटर पूरी तरह से पानी में नहीं डूबी है, या जितना पानी मोटर को चाहिए उतना पानी नहीं मिल रहा है, तो इसलिए वो ड्राई रन डिटेक्टेड दिखा रही है। तो इसको सॉल्व करने का मतलब ये होगा कि आप अपनी मोटर को और थोड़ा 10 या 20 फीट नीचे पानी में उतार दें, फिर आपकी ड्राई रन जो डिटेक्टेड है उसकी समस्या सॉल्व हो जाएगी। फिर भी ना हो उसका ही मैं बताता हूँ कि उसका क्या इशू हो सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये भी 3 HP का सेटअप लगा हुआ है। ये देखिए, ये इसमें बहुत से लोग बोल रहे हैं कि भैया सिग्नल का क्या मतलब होता है, सिग्नल। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, पंप तो ऑफ दिखा रहा है और सिग्नल आ रहा है 5। बहुत सारे लोग मुझसे बार बार पूछ रहे हैं, कॉल करके भी, मैसेज के माध्यम से भी और कमेंट करके भी, सिग्नल का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों यहाँ पर सिग्नल का आपका इसमें जो ये टाटा सोलर पावर का Controllar है इसमें कोई खास लेना देना नहीं है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो सर्वर से कनेक्टिविटी है वो कितनी है। इसका आपके पंप के पानी से या करंट से Controllar के या पैनल के कोई लेना देना नहीं होता है। मेन जो लेना देना होता है वो ऊपर से होता है दोस्तों को पैनल से कितना करंट आ रहा है, सिग्नल इसमें कोई मैटर नहीं करता। और भी कई सारे फॉल्ट आते हैं वो आपको दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पे सिग्नल समझ लेते हैं। बहुत सारे वो लोग बोलेंगे भैया किसी में 10 दिखाता है, किसी में 15। दोस्तों इससे कोई मतलब नहीं है, ये आपके सर्वर से कनेक्टिविटी है। ये देखिए यहाँ पे 3 HP का है और अडानी कंपनी के दोस्तों इसमें पैनल लगे हैं, अभी आपने देखा।
ये टाटा सोलर पावर सब्सिडी के माध्यम से लगा है। तो इसमें क्या है कि दोस्तों पंप तो बंद दिखा रहा है, अभी आपने देखा कि इसमें जो पंप ऑफ दिखा रहा है, फिर भी लेकिन पंप जो है वो चल रहा है, पानी दे रहा है और पानी बहुत कम दे रहा है। अभी आपको दिखाता हूँ मैं, ये बोरिंग है देखिए 6 इंची का, और ये 2 इंची का पाइप है, 3 HP का सबमर्सिबल पंप इसमें डला हुआ है और कितना पानी दे रहा है वो भी अभी आपको दिखाते हैं। दोस्तों वीडियो लंबी ज़रूर है, धैर्य के साथ देखें, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि भैया ये फॉल्ट आ रहा है, और मैंने बहुत सारे लोगों के सॉल्व भी किए हैं। उनसे हाथों हाथ पूछा कि भैया आप ये कीजिए, ऐसा करके देख लीजिए और अभी आपका फॉल्ट सॉल्व हो जाएगा। तो उन्होंने बोला कि हाँ भैया जैसा आपने बताया था हमने वैसा किया, फिर अभी हमारी मोटर जो है ठीक से चल रही है। दोस्तों इसमें मैं बताऊँगा शक्ति में, टाटा में और रोटोसोल वगैरह या किसी और में भी क्या क्या फॉल्ट आ सकते हैं, तो वही मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। ये देखिए इसके वायर हैं दोस्तों, ये 3 फेज़ Controllar है, AC यहाँ से वायर जा रहा है। फिर से दिखा देता हूँ कि इसमें डिस्प्ले में क्या आ रहा है। देखिए सिग्नल 5 आ रहा है और पंप ऑफ, यानी पंप यहाँ पर ऑफ दिखा रहा है लेकिन फिर भी ये पानी दे रहा है। तो दोस्तों इसकी जो वजह होती है वो मैं बता देता हूँ कि कहीं ना कहीं आपकी वायर में लूजिंग होती है या Controllar की जो फंक्शनिंग है वो गड़बड़ा जाती है। तो बेटर होगा कि आप इसको खुद से छेड़छाड़ ना करें दोस्तों, जो आपके यहाँ एक्सपर्ट हो या तो सोलर पंपिंग लाइन का, उससे आप इसको दिखाएं कि भैया क्या फॉल्ट हो सकता है, या आप सीधे देखिए कस्टमर केयर नंबर दिया होता है, टोल फ्री नंबर लिखा है, इस पर आप कॉल करें और आप उनको बोलें कि भैया हमारा ऐसे ऐसे ये फॉल्ट आ रहा है, पंप पानी दे रहा है या कोई भी फॉल्ट आ रहा है, आप उनको कॉल करेंगे तो वो दोस्तों आएंगे। या अच्छी चीज़ मैं बता देता हूँ दोस्तों कि इसके साथ एक यूजर मैनुअल मिलता है, लेकिन वो इंग्लिश में होता है, आप उसको देखेंगे तो वहाँ से आप समझ जाएंगे, पूरा पढ़ेंगे कि आपको कहाँ से कौन सा फॉल्ट रिजॉल्व हो सकता है। अब देखिए ये यहाँ पर 2 HP का मोनो ब्लॉक लगा है। अभी मैं सिग्नल की बात बता देता हूँ, इसमें सिग्नल 9 आ रहा है और पंप आ रहा है ऑन। तो दोस्तों फिर से मैं वही बता रहा हूँ कि इसमें हमारे सिग्नल से कोई लेना देना इसका नहीं होता पंप के परफॉर्मेंस का। मैंने बताया कि इसका मतलब है कि आपकी जो सर्वर है उससे कनेक्टिविटी कितनी है, क्या है, इसलिए इसमें सिग्नल का जो डिस्प्ले है वो आता है।
इसका जो डीसी मोटर है ये लगभग में पानी दे।
यहाँ पर देख सकते हैं ये कितना ज़बरदस्त पानी दे रहा है। 2 HP Tata solar power DC करके आता है, लेकिन ये दोस्तों AC pump ही होता है। जब हम इसको चलाते हैं ये AC category का ही पंप होता है और ये बहुत शानदार वर्क करता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। PMSM motor होती है ये, ठीक है, permanent magnet synchronous motor होती है ये, और आपने देखा कितना पानी दे रही है। इसी प्रकार से दोस्तों ये यहाँ पे देखिए सब्सिडी के माध्यम से ये भी लगा है, और ये जो पंप है ये 5 HP का पंप है और देखिए कितना कम पानी ये यहाँ पे दे रहा है। इसका दोस्तों जो रीज़न होता है, मैंने कई बार बताया है कि हमको जो सब्सिडी में पंप मिलते हैं वो मल्टी स्टेज पंप मिलते हैं। मैंने बताया था कि जो रीज़न क्या होता है, आप दोस्तों यूट्यूब पे सर्च करके देखना है कहीं भी कि 2 स्टेज या 3 स्टेज पंप का प्रेशर देखना कितना ज़बरदस्त उसका प्रेशर मिलेगा, क्योंकि दोस्तों मैंने बताया था कि 30 से लेके 50 फुट तक एक स्टेज काम करता है, इसलिए ये पानी कम दे रहा है। यहाँ पर ये ecozen कंपनी का 2 HP का मोनोब्लॉक पंप लगा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं 2 इंची का पानी है। सर्दी के मौसम में भी क्या ज़बरदस्त पानी दे रहा है, देख सकते हैं आप। 2 इंची इसकी फुल प्रेशर डिलीवरी है यहाँ पर, ये देखिए। और वाटर लेवल तो नॉर्मल मैंने बताया 15 से 20 फीट, 25 तक या ज़्यादा से ज़्यादा 30 फीट तक ये मोनोब्लॉक काम करते हैं, लेकिन 20 फीट पर ये बहुत अच्छा खासा पानी दे देता है। आप यहाँ पे देख ही रहे हैं ये चल रहा है और मात्र 6 पैनल पे चल रहा है। अब देखिए दोस्तों ये शक्ति का है, तो इसमें मैंने बताया सिग्नल, देखिए इसमें ऊपर ये टावर का निशान आ रहा है नेटवर्क का, तो ये हमारा सिग्नल यानी कि हमारा सर्वर से किस प्रकार कनेक्ट है, इसमें सारा दिखाता है डिस्प्ले में, डेट भी आती है। पहले भी बताया था कि इसमें सारा देखिए करंट ऊपर से देखिए 491 वोल्ट आ रहे हैं सोलर से, 5 एम्पियर आ रहे हैं 5.5 के करीब, और मोटर में जो जा रहे हैं देखिए 291 90 वोल्ट जा रहे हैं, एम्पियर 7 के करीब जा रहे हैं, RPM 2655 पे अभी मोटर चल रही है। तो ये सारा दोस्तों टेक्निकल डाटा है। तो शक्ति में क्या आता है, जैसा भी दिखाया ड्राई रन या लूज कनेक्शन कुछ भी आ सकता है। लूज कनेक्शन कैसे दूर करना है, ड्राई रन कैसे दूर करना है। देखिए दोस्तों अगर ड्राई रन आपका आ रहा है, आपने मोटर पानी में डुबो दी फिर भी आ रहा है, तो आप कुछ ना करें, आप इसका सीधा पावर ऑफ कर दें, जो कनेक्शन है सोलर वाले वो निकाल दें, उनको फिर से लगा दें। अब दोस्तों रोटोसोल की बात कर लेते हैं। देखिए रोटोसोल का यहाँ पे आप Controllar देख रहे हैं, तो इसकी जो नीचे ये एक जो काला वाला मोटा वाला वायर दिख रहा है, ये तो इसका आउटपुट है 3 फेज जो हमको पंप में जाता है। लेकिन दो ये जो पैनल वाले पॉजिटिव और निगेटिव दिखाई दे रही हैं स्ट्रिंग, ये दोस्तों क्या होती हैं, जब हम इसमें करंट देते हैं तो ज़्यादा एम्पियर की वजह से ये लूज होने लग जाती हैं, यानी ये जलने लग जाती हैं, जिसकी वजह से करंट हमारा पूरा इसमें नहीं जा पाता। तो रोटोसोल में क्या होता है, कई बार लूज कनेक्शन लिखा हुआ आता है दोस्तों, आपने देखा होगा, मेरे पास बहुत सारे लोगों की कॉल आई, अब से नहीं बहुत दिन से आई कि भैया लूज कनेक्शन आ रहा है। मैंने बताया कि आपको क्या करना है, आप सीधा ये कि दोस्तों इसमें करना क्या होता है, जैसे ही लूज कनेक्शन इसमें आपको शो हो जाए, आप बार बार चला रहे हैं लूज कनेक्शन आ रहा है, आप इसके जो मोटर में जो यहाँ से आउटपुट जा रहा है वो तीनों तार वायर हटा दें और जो पैनल से आपके आ रहे हैं उनको भी हटा दें, कुछ देर Controllar को न्यूट्रल लेने दें, फिर दोबारा से वायर जोड़ें चलाएँ, तो ये फॉल्ट आपका रिजॉल्व हो जाएगा। ये जो 2 HP का रोटोसोल का मोनोब्लॉक है, इसमें भी बहुत सारा इस तरह का फॉल्ट आता है दोस्तों। बहुत सारे मैं बता देता हूँ, मेरे पास लोगों की कॉल आई भैया लूज कनेक्शन का फॉल्ट आ रहा है। इवन जिन्होंने कुएं के अंदर मोटर रखी हुई थी 20-20 फीट, बोले कि भैया हमारा भी लूज कनेक्शन आ रहा है। उनको मैंने बताया भैया सारे वायर हटा के दोबारा कनेक्ट करो। फिर उनका वापस फोन आएगा, हाँ भैया आपने बहुत अच्छा तरीका बताया, हमने जो ऐसे किया और हमारी मोटर चल रही है अभी। मैंने उनको बताया कि भविष्य में फ्यूचर में आपकी कभी भी इस प्रकार की आपको ये परेशानी देखनी पड़े तो आपको कुछ नहीं करना, आपको जो Controllar है उसको न्यूट्रल कर देना है और जो मोटर के कनेक्शन है वो भी न्यूट्रल यानी बिल्कुल हटा देने और दोबारा से उनको करना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये 7.5 HP का रोटोसोल पावर का लगा हुआ है सबमर्सिबल पंप, ये कुएं में चल रहा है। और दोस्तों इसको इसमें भी ड्राई रन दिखाता है, अगर ये जैसे ही मोटर अगर मोटर पूरी तरह से जो पानी में नहीं डूबेगी तो क्या होगा, ये भी ड्राई रन दिखाएगा और पानी कम देगा और डिस्प्ले में कोई और भी फॉल्ट आ सकता है। लेकिन जैसे ही आप इसको डुबो के रखेंगे दोस्तों, फिर से बता दूं कि मोटर आपको 10 या 20 फीट या 30 फीट पानी में डुबो कर रखनी है वाटर लेवल से, फिर वो आपकी बहुत शानदार चलेगी। क्योंकि मैंने बताया कि शुरू में वाटर लेवल ऊंचा दिखाता है, लेकिन हम चलाते हैं तो पानी खींचना शुरू कर देती है और बोरिंग खाली होना शुरू हो जाता है। एक लेवल के बाद फिर वो रुक जाता है जहाँ से पानी आता है। ये छोटी छोटी चीज़ें दोस्तों ध्यान रखने की हैं। और मैं बता देता हूँ दोस्तों, कुछ भी हो फिर भी आपको कुछ समझ में ना आए तो किसी एक्सपर्ट को दिखाएं, या आप मुझे भी मेरे व्हाट्सएप पे लिख कर भेजें, मुझसे जो हेल्प होगी वो मैं आपकी करूँगा। और शाम को 7 बजे के बाद आप कॉल भी करें। दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएँ, और फिर भी कोई समस्या आपकी रह गई हो कमेंट करके बताएं, या मेरे व्हाट्सएप नंबर 8368533970 इस पर मुझे अपनी समस्या लिख के भेजें। जब मुझे समय मिलेगा आपका रिप्लाई करूंगा। दोस्तों आप बहुत लोग मैसेज करते हैं, सबके जवाब देने की कोशिश करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। इसी प्रकार बने रहें हमारे साथ।